Yes, welcome to Testbook platform. This is Priyanka, your educator. और जो भी बच्चे DSSSB की तैयारी कर रहे हैं उनके पास सबसे बड़ी समस्या और जो पहली चीज आ रही है कि वो भैया कहाँ से तैयारी करें, कौन से बेस्ट बुक है, कहाँ से रिसोर्स है, कहाँ से हमें कंटेंट मिलेंगे फ्री में और कैसे हम लोग तैयारी करें। सिलेबस भी मुझे नहीं पता है, DSSSB ने कोई सिलेबस भी नहीं दिया, बस बोल दिया कि DSSSB का एग्जाम हम लोग पीजीटी का लेंगे। तो कैसे तैयारी करें और कहाँ से करें, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अपने आज के सेशन में। चलिएगा ध्यान से सुनिएगा सारी बातों को। Free class, paid class, resources, सारी चीजों को मैं आपको आज की क्लास में डिस्कस करूंगी। सबसे पहले बात कि आपके पास ये सिलेबस का स्ट्रक्चर आपके हाथ में होना चाहिए पीडीएफ प्रिंट आउट करके। अब बोलोगे मैम जब DSSSB ने सिलेबस दिया ही नहीं है तो हम लोग सिलेबस का प्रिंट आउट कहाँ से निकालें? तो देखिएगा सिलेबस का प्रिंट आउट आपको टेक्स्ट बुक के प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगा या मेरे टेलीग्राम पर। अगर आप लोगों ने मेरा पुराना वीडियो देखा होगा तो वहां पे मैंने पूरा सिलेबस को डिकोड किया है कि क्या क्या आपको पढ़ना है और मैंने आपके सिलेबस को ये 14 यूनिट में डिवाइड कर दिया है। अकाउंटिंग का मतलब अकाउंटिंग के सारे ब्रांच पढ़ने होंगे, financial accounting, corporate accounting, management accounting, cost accounting, computer accounting, ये पांच आपको अकाउंटिंग हो गया। मतलब एक अकाउंटिंग में ये पांचों आपको पढ़ना पड़ेगा डिटेल में। ऑडिटिंग पढ़ना पड़ेगा, ऑडिटिंग से एक आध दो क्वेश्चन आते हैं भी नहीं भी आते हैं, दोनों है। इकोनॉमिक्स से क्वेश्चंस आते हैं, स्टैट्स हो गए, इनकम टैक्स हो गया, बिजनेस स्टडीज। बिजनेस स्टडीज तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। अगर मैं इसमें बात करूं कि सबसे अधिक इंपॉर्टेंट आपका कौन सा बन रहा है, तो यहाँ पे सबसे अधिक इंपॉर्टेंट पार्ट जो बन रहा है वो आपका बिजनेस स्टडीज बन रहा है और ये अकाउंटिंग, और अकाउंटिंग का मतलब कि ये टोटल आपका यहाँ पर आ जा रहा है। तो ये दो सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बैंकिंग, स्पेलिंग थोड़ा सा रॉन्ग है ना, ध्यान मत देना। चलो एक हो गया बैंकिंग, फिर एचआरएम, फिर लॉ, बिजनेस लॉ और मार्केटिंग। तो ये सारे सब्जेक्ट से आपके DSSSB में क्वेश्चंस आए हैं। मैम कैसे पता आपको? तो मैंने DSSSB के जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर है उसको एनालाइज किया, उसको एनालाइज करके सारे क्वेश्चन को मैंने कलेक्ट किया है और उसके बाद मैंने ये आपका जो सिलेबस है डिजाइन किया है। इस सिलेबस का जो डिटेल है वो आपको टेक्स्ट बुक के प्लेटफॉर्म पर जाओगे, लिखोगे DSSSB PGT commerce syllabus, तो वहां पर आपको मेरा दिया हुआ सिलेबस मिल जाएगा। या टेलीग्राम ज्वाइन करके मेरे को मैसेज करना, वहां पे मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। अब बात होता है कि मैम इसके लिए करे क्या, तो देखो अब जो आप लोग पूछते हो ना कि मैम कौन सा बुक पढ़े, कौन सा बुक पढ़े, तो मैं तो बुक आपको बता दूंगी, लेकिन आप बताओ कि हमको अब कोई ऐसा बुक है जिसमें कि सारे के सारे मिल जाएंगे DSSSB को लेकर? नहीं, यहाँ पर अगर इंडिविजुअल इंडिविजुअल बुक खरीदेंगे तो बहुत ज्यादा महंगा पड़ जाएगा। तो फिर भी मैं आपको लेकिन बता देती हूँ कि अगर आप बात करोगे अकाउंटिंग में तो ये बुक मैंने अभी मंगाया है, सारे लेटेस्ट एडिशन है, मैंने कल ही मंगाया है सारा कुछ आप लोगों के लिए। देखो ये आपका जो है ये लेटेस्ट एडिशन है। हम लोग कहते हैं कि अकाउंटिंग अगर पढ़ना है तो एनसीईआरटी बेस्ट होता है, ठीक है ना। अगर अकाउंटिंग आपको पढ़ना है तो इसके लिए क्या है, एनसीईआरटी बेस्ट है। एनसीईआरटी का इलेवेंथ और ट्वेल्थ का बुक आपको पूरा अच्छे से पढ़ना पड़ेगा।
उसका फ्री कंटेंट भी अवेलेबल है। टेस्ट आप गूगल में सर्च करोगे एनसीईआरटी बुक लिखकर तो चैप्टर वाइज उसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। और उसका अगर आप जाके बुक स्टोर से सेकेंड हैंड एनसीईआरटी का बुक भी अगर ले लोगे तो वो भी चल जाएगा। अरिहंत जो होता है ये भी आपका एनसीईआरटी के बेस पर आपका जो होता है ये अपना बुक रेडी करता है। ये सिर्फ ट्वेल्थ का बुक है, मोटा देख रहे हो कितना है, ये बिल्कुल लेटेस्ट एडिशन। इसका जो पुराना वाला जो एडिशन था वो भी मैंने देखा था, जस्ट इसका हाफ बुक था। तो ये पूरा एक हो जाएगा अकाउंटिंग के लिए, पूरा ये हो जाएगा। ये सिर्फ ट्वेल्थ क्लास का मैं दिखा रही हूँ आपको। उसके बाद उसके बाद देखो, अच्छा मैं कितना बुक लेकर बैठी हूँ आपके लिए, देखना चाहोगे? ये देखो, ये <laughs> उसके बाद ये मेरा फेस दिख रहा है, इतने सारे बुक के हेल्प से मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ। तो ये सारे बुक्स के बारे में वन बाई वन मैं आपको बताऊंगी कि किस बुक में क्या फैसिलिटीज है और कौन सी बुक आपके लिए अच्छी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लिए अकाउंटिंग का ट्वेल्थ वाला। अरिहंत का बुक ले सकते हो। इसका कॉस्ट जो पड़ रहा है आपका, इसका कॉस्ट जो है महंगा है थोड़ा सा, सात सौ पचास रुपए एमआरपी है। और बीस पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट आपको कहीं भी बुक में जाओगे तो आराम से आपको मिल जाएगा। तो एक तो ये हो गया। दूसरा दूसरा कि ये भी आपका अरिहंत का है, ये मैंने नया नहीं खरीदा, ये मैंने पुराना ही खरीदा है, पुराना में भी कंटेंट ठीक ठाक है। ये आपका जो है ये भी अरिहंत का, ये क्लास इलेवन का बुक है। तो अगर एनसीईआरटी भी अगर आपको पुराना मिल जाता है इलेवन ट्वेल्थ का तो वो भी आप ले सकते हैं, या फिर अरिहंत भी ले सकते हैं। नया लेने की जरूरत नहीं, पुराना भी ले लोगे तो चल जाएगा आपका। हाँ, इसमें आपके चैप्टर वाइज, ये एक्चुअली बुक इतना मोटा क्यों है, क्योंकि इसमें थ्योरी भी है और एमसीक्यू भी है। बिना थ्योरी किए तो एमसीक्यू बनेंगे नहीं आपसे, है ना, आपसे किसी से भी नहीं बनेगा। अगर हम लोग ने थ्योरी ही नहीं किया है तो हमारे एमसीक्यू कैसे बनेंगे। तो इसमें थ्योरी प्लस एमसीक्यू दोनों मिल जाएगा। उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं बिजनेस स्टडीज के बारे में। तो ये बिजनेस स्टडीज का बुक है। बिजनेस स्टडीज से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। अकाउंटिंग और बिजनेस स्टडीज यही दो मेन है, इसको आपको डेप्थ में और पूरा एकदम नींबू की तरह निचोड़ कर आपको पढ़ना पड़ेगा। इसलिए ये दोनों को तो मैंने स्पेशल बुक मंगा लिया है भाई कि आपको पढ़ाना है, तो मैंने पहले अपने लिए बुक मंगा लिया। और इसके मेरे पास इसके पुराने पुराने बुक्स भी थे, बट मैंने बोला कि लेटेस्ट एडिशन लेते हैं, कुछ नया इसमें कंटेंट मिल जाएगा देखने को। तो, तो ये हो गया आपका बिजनेस स्टडीज का, ठीक है। यहाँ पर देखना, यहाँ पर आपका, यहाँ पर आपका जो होता है ना, ये कितने का है, मैं प्राइस भी आपको बता दे रही हूँ कि बजट भी आप आइडिया लगा लो। ये कितने का है, ये चार सौ पचहत्तर इसका एमआरपी है लेटेस्ट एडिशन का, तो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट में ये भी आपको मिल जाएगा। उसके बाद ये बिजनेस स्टडीज अगेन इलेवेंथ का बुक है, इलेवेंथ का मैंने सेकंड हैंड लिया। सेकंड हैंड बुक भी आप ले सकते हो। सेकंड हैंड में क्या होता है ना कि फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है, तो आपको सस्ता पड़ता है। तो ये इलेवन ट्वेल्थ के लिए मैं ये बुक प्रेफर कर रही हूँ, या आप एनसीईआरटी कर सकते हो। ये इसका लैंग्वेज ईजी है और समझ में अच्छा आता है, फ्रेमिंग भी क्वेश्चंस के अच्छे हैं, तो सही है। उसके अलावा, उसके अलावा अगर मैं बात करूं कि ये तो सारे बुक हो गए, लेकिन अगर कोई आपको ऐसा बुक चाहिए कि मैम हमें तो ये तो सिर्फ मैंने अकाउंटिंग का बताया और बिजनेस स्टडीज का बताया, मैम आपने मार्केटिंग के लिए, लॉ के लिए, एचआर के लिए, इनकम टैक्स के लिए, ऑडिटिंग के लिए, इकोनॉमिक्स के लिए तो कोई बुक ही नहीं बताया, अब आप मैं इसके लिए भी बुक बताऊंगी तो बहुत अधिक हो जाएगा, तो अलग से बुक लेने की जरूरत नहीं है। इसके लिए मैं आपको बोलूंगी कि यूजीसी नेट का बुक आप ले लो।
ठीक है ना। यूजीसी नेट का बुक ले लो, इसका लेवल थोड़ा सा अप जरूर रहता है, आपको उतने हाई लेवल पर नहीं जाना है। यूजीसी नेट का जो बुक है, पुराना वाला बुक अगर ले लोगे जो सेकेंड हैंड आपको मिल जाएगा, वो वाला बुक भी आप ले सकते हो। ये तैयारी हम लोग करते हैं नेट वाले बच्चों के लिए, लेकिन आपका जो सिलेबस है ना वो नेट से मिलता जुलता सिलेबस है। बस ये है कि नेट में हम लोग हाई लेवल पे थोड़ा सा जाके पढ़ाते हैं, हाई लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, और आपके में जो क्वेश्चंस के लेवल होंगे वो मीडियम लेवल होंगे। ऑलरेडी मैंने DSSSB का प्रीवियस ईयर का पेपर भी सॉल्व करा दिया है, उसको भी जाके देखो कोई क्वेश्चन कैसे आए थे, आइडिया मिल जाएगा। वैसे ही आपको क्या करना है कि तैयारी करना है। तो यहाँ पर देखो इसका तो चचरी उड़ गया है पूरा, ये पुराना बुक है, तो ये अरिहंत का बुक है। इसमें ना इन शॉर्ट में आपको सारे कॉन्सेप्ट जो HR, marketing, banking, accounting, business studies, ये पूरा कंप्लीट आपको इसमें थोड़ा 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 कंटेंट सबका मिल जाएगा। तो नेट के बच्चों का तो सिर्फ इस बुक से काम नहीं होता है, लेकिन DSSSB के बच्चों का इस बुक से काम बन जाएगा। और ये अरिहंत वाला जो है आपका, ये जो अरिहंत का है, ये जो है ना आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं अरिहंत का प्रचार कर रही हूँ, अरिहंत वाले देखेंगे तो अलग से मेरे को प्रचार करने के लिए पैसा दे देंगे, ठीक है ना। मैं प्रचार नहीं कर रही हूँ, लैंग्वेज ईजी है, इजीली अवेलेबल है, फ्लिपकार्ट अमेजन कहीं से भी जाके ले सकते हो, या नियर बाई बुक स्टोर में अवेलेबल है, वही चीज बता रही हूँ। हिंदी अगर जो बच्चा हिंदी में तैयारी करेगा उसके लिए अरिहंत का हिंदी में भी बुक अवेलेबल है। इंग्लिश वाले इंग्लिश ले लेना, हिंदी वाले हिंदी ले लेना, दोनों में बुक अवेलेबल है। प्राइस भी मैंने यहाँ पर आपको दिखा दिया ताकि आपको क्या है कि खरीदने एक बजट का आपको आइडिया मिल जाए। इंग्लिश वाला के लगभग पांच सौ रुपये रेट है, ठीक है, और हिंदी वाले का जो है वो दिख रहा है यहाँ पर साढ़े चार सौ के आसपास यहाँ पर दिखा रहा है ऑनलाइन में। ओके, अब ये सब चीजें हो गई जो मैंने आपको थ्योरी पढ़ने के लिए बताया। अब आपको क्या करना है, अब आपको प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस करने का मतलब है कि अब आपको ये थ्योरी सब पढ़ने के बाद आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस करना होगा, या फिर आपको यहाँ पर पीवाईक्यू लगाने हैं। तो पीवाईक्यू के लिए सबसे बेस्ट होता है आपका कि ये वाईसीटी का, वाईसीटी का मतलब यूथ कॉम्पिटिशन टाइम्स, इसका बुक आप ले लो, इसका बुक अच्छा है। आ, ये बुक आपका हिंदी इंग्लिश जनरली हिंदी में ही मैंने देखा अभी तक, हिंदी हिंदी में ही आपका Hindi English mix kind of इसका आपका बुक अवेलेबल है। इसमें आपको सिर्फ पीवाईक्यू मिल जाएंगे। क्या मिल जाएंगे इसमें? पीवाईक्यू आपको मिल जाएंगे। प्रीवियस जितने भी एग्जाम्स हुए हैं पीजीटी के, चाहे वो यूपी में हुआ, राजस्थान में हुआ, एमपी में हुआ, बिहार में हुआ, झारखंड में हुआ, जहां जहां भी एग्जाम्स <coughs> हुए हैं आपके पीजीटी के, वो सभी के पेपर इसमें आपको मिल जाएंगे। तो प्रैक्टिस करने के लिए ये बुक काफी अच्छी है। इसमें लेकिन आपको थ्योरी नहीं मिलेगा। थ्योरी पढ़ने के लिए आपको जो मैंने ये सब बुक बताया ना वो सब है, और बाकी इसके लिए आपका ये वाला बुक जो है सिर्फ प्रैक्टिस करने के लिए। इस बुक का एक बहुत बड़ा डिमेरिट है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। ये बुक जब पढ़ना तो बड़ा सावधान होकर पढ़ना, इसमें एरर बहुत ज्यादा है।
मेरे पास तो जो बुक है उसमें तो मतलब भर भर के हर दो पेज में जाओगे तो दो क्वेश्चन एरर, हर दूसरे पेज में क्वेश्चन में एरर है, तो इसमें एरर बहुत ज्यादा है। तो थोड़ा सा इसमें ध्यान दीजिएगा कि जब आप क्वेश्चन को कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो क्वेश्चन में कोई अगर डाउट हो रहा होगा तो तुरंत उसको गूगल से या कहीं से भी उसको क्रॉस चेक जरूर कर लीजिएगा। कोशिश कीजिएगा कि ये वाला बुक जो आप लेंगे ये लेटेस्ट एडिशन का लीजिएगा। ये मेरे पास बहुत पहले का, एक डेढ़ साल पहले का मेरे पास बुक है, बाईस तेईस का बुक है। ओके, अभी आप जो लोगे तेईस चौबीस का लेना अपडेट वाला, ताकि उसमें दो हज़ार तेईस में जितने एग्जाम्स हुए हैं वो भी आपके कवर हो जाए। इसमें अच्छा है यूनिट वाइज आपको प्रैक्टिस करने के लिए मॉक मिल जाएगा। तो ये प्रैक्टिस के लिए हो गया और ये वाला बुक आपका थ्योरी कंटेंट के लिए हो गया। तो कुल मिलाकर अगर ये वाला बुक भी अगर आप दोनों बुक लेते हो तो हजार रुपए के आसपास ये दोनों बुक आपको आराम से आ जाएंगे। अगेन बहुत ज्यादा वास्ट हो जाएगा, पढ़ना पड़ेगा आपको, थोड़ा देखना पड़ेगा किस लेवल पर आपको जाना है। पीवाईक्यू उसके लिए अवेलेबल है, DSSSB का पीवाईक्यू का पेपर देखना तो आइडिया हो जाएगा कि किस लेवल पर आपको प्रैक्टिस करनी है। इसके अलावा इसके अलावा यहाँ पर कंप्लीट पेड बैच भी लॉन्च हो चुका है। टेस्टबुक के प्लेटफॉर्म पर कंप्लीट इसका पेड बैच भी मैंने लॉन्च कर दिया है। <coughs> ये जो भी चीजें मैं आपको बता रही हूँ ना, ये ऑलरेडी जितने बुक मैं आपको दिखा रही हूँ ये सारे बुक को स्टडी करके इसके पीडीएफ बनाकर इसके नोट्स बनाकर ऑलरेडी मैं आपको पेड क्लास में पढ़ा रही हूँ, जहां पर ये जो टोटल आपके फोर्टी यूनिट को मैंने डिवाइड किया है, टोटल लगभग इसमें नब्बे से सौ क्लास है। नब्बे से सौ क्लास के आसपास मैं यहाँ पर आपको प्रोवाइड करूंगी, पूरा चैप्टर वाइज कंटेंट प्रोवाइड करूंगी। हिंदी इंग्लिश दोनों में देख लीजिएगा एक बार कि कंप्लीट सिलेबस कवर करूंगी आपका, जितना मैंने अभी दिखाया है ना मैं पूरा कवर करूंगी आपका। यहाँ पर जनरल और कॉमर्स दोनों का पेपर आपको मिल जाएगा एक ही सब्सक्रिप्शन में। कंटेंट जो होंगे वो बाइलिंगुअल होंगे, जो क्लास होगा वो बाइलिंगुअल होगा। Theory plus PYQ every class का मैं कवर कराऊंगी। फिर टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगा इस पैक में, मॉक टेस्ट मिल जाएगा, यूनिट वाइज टेस्ट आपका यहाँ पर हो जाएगा। जो भी मैं पढ़ाऊंगी उसका नोट्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो अगर आप ये कोर्स ले लेते हो तो फिर ये जो भी मैं आपको बुक वगैरह दिखा रही हूँ कुछ भी खरीदने की जरूरत नहीं है। टेक्स्ट बुक के प्लेटफॉर्म पर सफिशियंट आपको यहाँ पर क्या है कि इतने कंटेंट और इतने एमसीक्यू पीवाईक्यू आपको मिल जाएंगे ना, आपको जितने भी प्रीवियस पेपर हुए हैं वो सब आपको यहाँ पर देने को मिल जाएगा <coughs> टेस्ट सीरीज में। उसके अलावा अगर सेट का पेपर आप लोग को मिलता है तो आप लोग सेट का पेपर सॉल्व करो, ठीक है ना। क्या करो कि आप लोग सेट का पेपर सॉल्व करो। सेट का मतलब स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट, नेट से एक स्टेप नीचे आता है सेट, तो सेट का जो लेवल रहता है वो DSSSB PGT का लेवल आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप चाहे तो आराम से सेट का पेपर भी सॉल्व कर सकते हैं और ये जो कोर्स आप लेंगे इसमें आपको सेट के पेपर भी कहीं ना कहीं आपको मिल जाएंगे। तो इसलिए मैं बोलूंगी कि कोर्स लेने से इसमें theory, PYQ, MCQ, test, mock, कंटेंट, पीडीएफ, नोट सब कुछ आपको जो है यहाँ पर अवेलेबल करा दिया जाएगा। कुछ अलग से आपको बनाने की या खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो जिनको भी कोर्स खरीदना है कोर्स खरीद सकते हैं। कोड यहाँ पर बस याद रखना P S I N G H, ये faculty कोड है। ये कोड अप्लाई करके लोगे तो ही आपको थ्री थाउजेंड में क्या है, थ्री थाउजेंड में ये कोर्स अवेलेबल हो पाएगा। वो भी रिपब्लिक डे सेल है, Republic Day over, sale over, फिर इस कोर्स का प्राइस फाइव थाउजेंड चल जाएगा। फिर मेरे को मत बोलना कि मैम पांच हजार दिखा रहा है, आपने तो तीन बोला था, क्योंकि प्राइस मेरे कंट्रोल में नहीं है। बस कोड यूज कर लोगे तो दो सौ रुपये आपका कम हो जाएगा, थ्री थाउजेंड के आसपास आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, तो ये सब चीजें हो गई। तो मैंने बुक बता दिया, पेड कोर्स बता दिया। इसके अलावा जो भी आपको डाउट है, कुछ पूछना है या आपको सिलेबस चाहिए, सिलेबस का जो मैंने स्ट्रक्चर रेडी किया उसका पीडीएफ चाहिए, तो टेलीग्राम पे मेरे को मैसेज कर देना, at the rate Priyanka ma'am Telegram channel है मेरा, ज्वाइन कर लेना, वहां पर आप मैसेज भी कर सकते हो। क्यों? क्योंकि मैं फ्री क्लास भी ले रही हूँ। यहां तक बातें हो गई आपकी। अब देखो टेक्स्ट बुक के प्लेटफॉर्म पर मैं डेली शाम को सात बजे आती हूँ और कॉमर्स का पीजीटी कॉमर्स के लेवल पर फ्री क्लास लेती हूँ। Income tax, accounting, law, stats, सारा कुछ का मैं यहाँ पर आपका क्लास ले रही हूँ। इन शॉर्ट थोड़ा थोड़ा हम लोग एमसीक्यू प्रैक्टिस करते चलते हैं, पीवाईक्यू प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है। तो यहाँ भी क्लास में आप जुड़ सकते हो और फ्री क्लास का भी आप मजा आराम से ले सकते हो टेक्स्ट बुक के प्लेटफॉर्म पर। लेकिन डेली सात बजे आपको पहुंच जाना है। ये बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल कोई भी ज्वाइन कर सकता है। यूट्यूब पर कम से कम बीस से तीस परसेंट सिलेबस जो है वो मैं आपका कवर कराऊंगी। कोई अगर ऐसा बच्चा है जिसका थ्योरी पूरा क्लियर है, बस उसको पीवाईक्यू प्रैक्टिस करना है, तो वो बस टेस्ट सीरीज ले लेना, कोर्स खरीदने की जरूरत नहीं है। लेकिन जिसका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, थ्योरी क्लियर नहीं है, फिर वो बच्चा कोर्स खरीद लेना ताकि आपका थ्योरी क्लियर हो जाए, तभी जाके क्वेश्चन आपसे बन पाएंगे। ठीक है, चलो बस यही सब बातें आपको इससे करनी थी। होप्स हो कि डाउट आपका क्लियर हो गया होगा, हो गए होंगे। कोई अगर और डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। चलो bye bye, take care, all the very best. और हाँ, ये बुक के रिलेटेड जो भी अगर लिंक वगैरह चाहिए होगा तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना या टेलीग्राम पे कहीं भी मुझसे कम्युनिकेट कर लेना, मैं लिंक भी उसका शेयर कर दूंगी ताकि आपको खोजने में दिक्कत ना हो। ठीक है, बट जो भी बुक लेना लेटेस्ट एडिशन का लेना, इस बात का ख्याल रखना। Okay, bye bye, take care.